तक नमस्कार केसा नायू बात करेंगे कि गेहों के अंदर पहले यूरिया के साथ में हम एसा एक एसा प्रोडेक्ट देंगे जो इकसी किमत लगवक सो से लगाकर 100-100 रूपय का आच-पास पड़ेगी उससे अपने खेत में जबर्दस फुटा होगा अनगिनत कलो की संक्या होगी साती साथ गेहूं में जो पीला पढ़ रेता है वो बिल्कुल नहीं दिखेगा घ्रयों की बड़वर वह शांदार होगी एक जैसे घ्रयों चलेंगे मतलब आप यूं अचंबित हो जाओ गया कि यार इस कि गेहूं में सिचय कितने दिन होने चाईए और यदि आदर सिचय टाइम की बात करें तो लगवा 21 दिन होते है लेगं जिन नहीं दोस्तों ऐसा नहीं है गेहूं की पहली सिचय आपकी जमीन किस तरह की है जमिन पतली है, काली है, या रितिली मिठी है, या फिर भारी मिठी है, जिसमें पानी रोके रखने की शमता है, तो अलाला कंडिशन में पतली जमिन होगी, तो आपको 18 से लगा गए 21 दिन के अंदर पहली सी चाहिए करने पड़ेगी, यदि रितिली जमिन है, जिसमें काली मि तक भी पहली सिजय कर सकते हैं जैसे कि आप देख पा रहे हैं यह अपने जो की फसल है इसमें लगवग लगवग 22-23 दिन हो चुके हैं दिपावली के आसपास पर नहीं कोई बुज़ विजय की थी अभी जो की हैं आगे चलके गहूं केत्मी सलेंगे तो दोस्तों अब इसमे की है काली मिटी है पानी को रोक राकने की शमता है इसमें तो इसमें थोड़े दिन जादे निकालेंगे तो भी कोई फरकने पड़ने वाला है यदि इसमें पहले सी चाही कर देंगे तो गहूं में फुटाव ची अपने को वहनी मिलेगा इसलिए 21 से लगवागा 25 दिन के तो पहली सी चाही में गहूं में सक्या ड़ले एक जिससे गहूं का फुटाव अच्छा हो कले बहुत ज्यादा फुटे और आगे जाके अपनों को इतक अच्छा मिले अ तो किसे दाती हूँ यह रहे अपने गहूं की फसल जिसमें अपने चटिक विदी से बीजाई की थी और अब इसमें पहले पानी देने की तेयर यह देख सकते हैं आपके मतलब सिर्पम्न ने जब इसकी बुवई की उसमें पानी दिये था लेकिन गहूं की कंदिशन आप अब जाई ने के खाड लगते हैं वो पूर दिये अभी आप सकते हैं कि दो तो कल्ले तिंदिन कल्ले एक पोदो में से निकल रहे हैं क्योंकि श्कूल आस चैनल का मेर मेटेवी है कि जब पन करते लिए बाताते हैं और उसके रिजल्ट पा आपके सामने है कहीं प्ध वीड अब इसे निकल देए अब जब अपन पहली सी चाहिए करेंगे उससे में यूरिया के साथ में कुछ ऐसे ख़तों कामिनेशन बढ़ाएंगे जिससे आने वाले दिनों में अनगिनित कर ले होंगे वह शांदार बढ़वार होगी और गेहु प्ला पनणा ओगा एक जिससे बढ़वा चलेगी और आगे जाकर ज्यादा भाई लिया नेकलेगि ज्यादा फल ज्यादागे होँ अपने को मिलने हैं ऐसा वोन से ख़त ख़त कामिनेशन है जान लेते हैं ज़्यानके हैं लिग्रत्य हैं यूरिया के साथ अपन ऐसी कुछ चीज़ देने वाले हैं तो दोस्तों एक एकड़ के लिए लगबग लगबग अपने को 45-50 किलो यूरिया लेना है यह तो आम आदमी जानता है कि पहली सिचे में यूरिया दते हैं लेकिन दोस्तों यूरिया के साथ में और मैंने एक चीज़ और थोड़ी सी एट करना चाहता हूं मैंने कही सारी वीडियो में कही यूटूब पे भी लोगों को मुझ से सुना है कि अपने वहे क्राशन दीया तंधी देदे दोस्तों बशेकी समय जीगन ही लगता है नब्य पर वय किष्ण यह चीजंव नहीं podr में से बनार है वीडियो डाल रहे है किसान ब्रमित हो रहे है क्योंकि दोस्तों पन बेक्स डिशमें ड neighbors अन्पकय या फिर फोस्फर टिनों और लोग करें जाएगा तो पूस्फरस और जिनक रियक्ट होने से जो अपना फॉस्फरस है डिये पी है उन्पिक है वह जम जाएगा यह दी एक्टिविट फ़्म हो जाएगा क्योंकि दोस्तों फोस्परस के बहुत दागा रेक्ट करता है तो अपनी फसर बिल्कुल नहीं लगेगा तो इसलिए भूल के भी डीएपी एनपी के या फिर सिंगल सुफर फासफेट के साथ कभी भी जिंग ने जा लिएगा तो वह जिंग अपने को अब देना है तो दोस्त को प्रतिकर 50 क्लो लग यूरिय हो गया एक लेली जापेटलिस किलो का आता है दोस्तों अपने को प्रतिकर के साथ से कम से कम पांच किलो जिंग लेना है तक ठीक है और और इसको लेकर भुरुकाव कर देना है उसके बाद में दोस्तों यदि आप चाहो अभी क्योंगे इसक में अभी आप मेंगनिशन सल्फेट जिंग सल्फेट यह मिला कर दे सकते हैं इसमें कोई अपती नहीं है खड़ी कोई रेक्षिन आगा वो शांदा काम करेगा लेकिन यह चीजें अपन कम मात्रा में क्यों अभी मात्रा डालेंगे खेद कंदर ज्यादा मात्रा लगेगी और अपनी इस्प्रेय करेंगे तो कम से ख़र्चे में अपना इक खांधा के साथ म्हं बढकर कर दाने यदि आपके अंदर यह पांड ज्यादा है आपको लगता नहीं यार कई फंकस लगे खुलिए थो आप उसको एक एकड में 500 ग्राम कार्बोन इंजम और मेंकोजब का जो साफका टेक्निकल लताना वह मिला देजिए और वुरुका कर दीजिए जड़ों कंदा इसे तिनी भी फंगस होगी ने सारी खतम हो जाएगी तो फोदा अपने अप हरा हो जाएगा ग्रिन हो जाएगा ठीक है पानी सिचाई कर दी उसके बाद में अपन जो मैंने कहाने वीडियो शुरू में कि सो रुपे से लगा कर सो रहा सो सो रहा ने 134 रुपे के भिसमें खर्चा आया गया ठीक है तो जब अपने पानी दे दिया चारफास दिन खेट के अंदर पनने जिसी कंडिशन अपनी हो गई इसी कंडिशन में आपने को इसप्रेय लेना है इसप्रेक अंदर 15 गुनिस गुनिस या विस विस भी सिर्ण प्रति तंगी अपने को अप्ची से त्तिस ग्राम प्रति बिस लिटर को पानी तंग कि बड़े तंग कर रहे हैं यही कामिनेशन जो अपना 25-30 ग्राम प्रति लिटर के साफ़ से अपन प्रति टंकी के साफ़ से आपन डाल रहे है ना वही बड़े टंक में डाल दीजिए किते लेटर पाण ले रहे हैं उसे अपना खाथ डाल जीगा ठीक है माद में उसके पाद दोस्तु अपने को मेंनिशन सल्फैट में जिन्ह सल्फैट और शकता है यह डिम प्रति लिटर में दीडाव अ हज़े इसल्फैट कि ट्रति लिडार लेना है कि आफ यह सीन्ह से घलशन को लकुईन और प्रति टेंग के सबसे बोड़ों में सोसे यह 500 ग्राम ले लिए लिए 500 ग्राम अपने मेंगनेशन सल्फेट ले लिए बोरन हो गया सल्फर अपने को लगबग लगबग यदि आप पाउडर वाला जो फार्टिस का आता ना यह पाउडर फार में जो भी सल्फर आए 90 दिए और इस प्रेट कर दिए एक जिसा इस पर कर दिए को तकलीब नहीं है दोस्तों उसके बाद में आपकी जो फसल होगी नहीं देखने लाएग होगी आपके शैद आपने देखने कर ने आपके जो आसपास गयना लोग पर संबीत हो जाएंगे कि यार इसी फसल भी होती यह चीज़ें प्रिक्टिकल की हुई है आप निक्चिन्थ होके करिए 100% गारंटी सथ के सक्कम में कि आपको कोई भी प्रोब्लम नहीं आई है ठीके और उसके बाद में खेद के अंदर वापिस अपनों को नहीं पढ़ना है कि साती साथ यदि खेद के अंदर सकरीपती के खरपतवार हैं जीसे घास हुई या जवी इनके लिए अपने चति कर देजाणे taking out और खेते में खर्पतवार दिख रहे हैं तो दोस्तों यह पर एक चीज धान रखिएगा तो बजार में गुद्वर नाशी को कंट्रोल करने के जो खर्पतव नाशी आते हैं उसको लेना है अपनों अलग अलगला कर नहीं मिला ना है क्योंकि दोस्तों इसका कामिनेशिया हलक प्रियाप्त नमी खेत में अंदर होने जरूरी है हवा का रूख देखे इस परिये पास पास में कोई फसल खेड़ी है उसके ज्यान प्रियान लगा बश्काव इसका इस असरो हुए लसन वा मिर्ची वी अधर जो ही फसल हुई आपकी मेती ही कोई फसल होगी सब फ्रक्ट करे तो यह साधानी जरूर में लखिएगा हजागा रूख देके इस पर करिएगा और प्रियाप्त नमी खेत के अंदर होना चाहिए तो आपको सोने 150% रिजल्ट में लेगा कि यह को शांदार फसल चले कोई कोई तकलिफ नहीं आएगी तो तो इस तरह से अपन सो से 1.5 रुपए क्या नहीं आथा कमेंट दौरा जरू मुझे पताएगा क्योंकि यह चले मैं करता हूं लेकिन देखिए आप कहीं मानों आप जानकारी नहीं हो या फिर अपने ये प्रिटिकल नहीं किया हो तो सकते हैं जानकारी को बाव में नहीं किया हो अच्वार आज साल आप करके अपकर बने करेंगे स였습니다 देखने लाक होगी इसके साथ आपो इसके लिए जिले दो yolk करेंगे 독ी सबस्किnant की प्रेस करिए को जो आने वाला इस आप जो पहले आप पहुंचे ठीक है तो आज के वीडियो में इतना ही तो अगले वीडियो में एक नहीं जान के साथ मैं तो तो पसमाएं तो पते के लिए जै